चुनाव आयोग ने आज बिहार विधानसभा चुनाव 2020 की तारीखों का ऐलान कर दिया है। बिहार में पहले चरण का मतदान 28 अक्टूबर, दूसरे चरण का मतदान 3 नवंबर और तीसरे व अंतिम चरण का मतदान 7 नवंबर को होगा। वहीं 10 नवंबर को वोटों की गिनती होगी। बिहार में तीन चरणों में चुनाव होंगे। पहले चरण में इकहत्तर सीटों पर मतदान होगा, दूसरे चरण में चौरानवे और तीसरे चरण में अठहत्तर सीटों पर वोटिंग होगी। मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि कोरोना के दौर में ये पहला चुनाव होगा। हमारे लिए लोगों की सुरक्षा अहम मुद्दा है, लेकिन साथ ही चुनाव लोगों को लोकतांत्रिक अधिकार देता है, इसलिए वो भी जरूरी था। मतदान का वक्त एक घंटे बढ़ाया जाएगा। सुबह सात बजे से शाम छह बजे तक वोटिंग होगी। वहीं कोरोना के मरीज भी वोट डाल सकेंगे। प्रचार में सोशल डिस्टेंसिंग का खास ख्याल रखा जाएगा। वहीं उम्मीदवार ऑनलाइन नामांकन भर सकेंगे। पांच से ज्यादा लोग घर में जाकर प्रचार नहीं कर पाएंगे। चुनाव प्रचार पूरी तरीके से वर्चुअल होगा। कोरोना के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ख्याल रखा जाएगा। रोड शो में सिर्फ पांच गाड़ियां होंगी। एक बूथ पर एक हजार मतदाता होंगे। नए सुरक्षा मानकों के साथ इस बार के चुनाव होंगे। पोलिंग बूथ पर मतदाताओं की संख्या भी घटाई जाएगी। छियालीस लाख मास्क का इस्तेमाल होगा। सात लाख सैनिटाइजर्स का इस्तेमाल होगा। छह लाख पीपी किट का इस्तेमाल किया जाएगा। अंतिम समय में वोट डाल पाएंगे कोरोना के मरीज। बिहार में कुल मतदाता सात करोड़ उनासी लाख हैं, जिनमें तीन करोड़ उनासी लाख महिलाएं हैं। वहीं बिहार में पुरुष वोटरों की संख्या तीन करोड़ उनासी लाख है। बिहार में कुल 243 विधानसभा सीटों के लिए चुनाव होगा। 2015 में आरजेडी और जेडीयू ने मिलकर चुनाव लड़ा था, जिसकी वजह से बीजेपी के नेतृत्व वाले एनडीए को हार का सामना करना पड़ा था। तब आरजेडी, जेडीयू, कांग्रेस महागठबंधन ने 178 सीटों पर बम्पर जीत हासिल की थी। आरजेडी को 80, जेडीयू को इकहत्तर और कांग्रेस को 27 सीटें मिली थी, जबकि एनडीए को अट्ठावन सीटें ही मिली थी। हालांकि लालू यादव से दोस्ती तोड़ने के बाद नीतीश कुमार ने महागठबंधन से अलग होकर बीजेपी के साथ सरकार बनाई थी। 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में नीतीश कुमार एनडीए का चेहरा है। बिहार में विपक्षी पार्टियां कोरोना के चलते चुनाव टालने की मांग कर रही थी, लेकिन आयोग ने इस मांग को खारिज कर दिया। वर्तमान विधानसभा का कार्यकाल 29 नवंबर को खत्म हो जाएगा।